नाडी शोधन नाडी शोधन को अनुलोम विलोम प्राणायाम के नाम से भी जाना जाता है इस प्राणायाम की मुख्य विशेश्टा है कि ये दाएं और बाएं नासिका चिद्रों से क्रमवार श्वास प्रश्वास को रोक कर या बिना रोके किया जाता है नाडी शोधन को करने के लिए सबसे पहले आप सुखासन में बैट जाएं जो की एक ध्यानात्मक आसन है सुखासन के अलावा नाडी शोधन दूसरे ध्यानात्मक आसन जैसे बदमासन, स्वस्तिक आसन या वजरासन में भी किया जा सकता है जो जमीन पर बैठने में असमर्थ हैं, वे कुर्सी पर बैठ कर अभ्यास कर सकते हैं। सुखासन में बैठते समय सुनिश्चित करें कि आपका मेरुदंड सीधा हो, सर उंचा, दोनों हतेलियां घुटनों पर और आखे बंध हो। अपने मेरुदंड को सीधा रखने में आप दीवार का सहरा ले सकते हैं। अब कुछ गहरी सांसे लेकर शरीर को आराम की स्थिती में लाएं। नाड़ी शोधन का अभ्यास शुरू करने से पहले आई अपनी उंगलियों की पहचान कर लेते हैं। अंगुठा, तर्जनी, मध्यमा, अनामिका और कनिष्ठा। और अंगुठा, अनामिका और कनिष्ठा उंगली खुली रखें। लें और उसे अंगूठे से बंद कर बाई नासी का छिद्र खोल कर सांस बाहर छोड़ें। ये नाड़ी शोधन या अनुलोम विलोम प्राणायाम का एक चक्र है। ऐसे पांच चक्र दोहराएं। प्रारम में सांस लेने और छोड़ने में बराबर ही समय लगेगा। लेकिन सांस को बहुत ही धीरे धीरे छोड़ने का अभ्यास करना चाहिए। और कोशिश करनी चाहिए कि जितना समय हम सांस भीतर लेने में लगाते हैं। उससे दुगना समय सांस छोड़ने में लगे। शरीर में उर्जा वहन करने वाली सारी नाडियों का शुद्धिकरन करके पूरे शरीर का पोशन करना है। ये रिदय रोगियों के लिए बहुत लाब दायक है। नाडि शोधन कफ सम्मन्धित विकारों को दूर करता है। नियमित रूप से नाडि शोधन का अभ्यास, जीवन शक्ति और एकाग्रता बढ़ाता है। और तनाव तथा व्यग्रता के स्तर को कम करके शांति प्रदान करता है।